नमस्कार दोस्तों मैं हूँ रजनी कांत आज हम आपको लेकर आए हैं दिल्ली के कंस्टिशूशन क्लव ओफ इंडिया में जहां पर ब्यापारियों का एक बैठक वार्शिक बैठक कहा जाए भारती उद्योग ब्यापार मंडल की तरफ से देश के कई राजियों से यहां पर ब्यापारी एकत्रित हैं और हमारा खास कारिक्रम बोल ब्यापारी बोल सरकार अपनी है और जब सरकार अपनी है तो ब्यापारी बोलेंगे देखें हमने एक तो GST की जो विसंगतियां है उसके लिए मांग किये है कि वो विसंगतियां दूर की जाएं और जिस परकार से इतने एक हजार से उपर वो अमेंडमेंट हो चुके हैं लेकिन अभी भी ऐसा कुछ कॉंक्रीट नहीं बनाएं टेक्स रेट में जो फरक है वो और एक हमने एक मांग किये कि ये करोना के बाद सबसे बड़ी जो दिक्कत आई है वेपारी बहुत टूट चुका है वेपार के अंदर बहुत देखते आई हैं बहुत टाइम दुकाने बंद रही हैं गौर्रमेंट की तरफ से कुछ सुविधाएं वेपारी को नहीं दी गई जो देनी चाहिए थी एक हमने ये मांग किये और एक हम अलग वेपार मंत पर रहता है बड़े बड़े उद्योगों पर रहता है चोटी इंड़स्ट्री चोटा उद्योग वह उसमें कहीं पीट नहीं बैठता हम अनरोद कर रहें सरकार से कि इन चीजों को जल्द से जल्द वेवस्तित रूप से करें को विला आयात करना पढ़ रहा है तो आयात भ पाएगा इसके लिए सरकार से नरोद है कि वो इन सब चीजों पर ध्यान दे अभी करोना खतम नहीं हुआ तो हार के मौसम है आगे करोना और बढ़ सकता है उसके लिए भी मैं सबसे अनरोद कर रहा हूं कि अपना ये दोगज की दूरी और मास वहरा जूरू पहन के रखें त कर दो कर दो कर दो दो लिए.